नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल चोधी प्रदर्सपर और आज हम सीखेंगे एक यह सौंग आप सभी ने सुनाओगा और इस सौंग को आज हम सीखेंगे विद म्यूजिक सीखेंगे विद नॉटेशन सीखेंगे ठीक है और बिल्कुल इजी तरीके से मैं बताओँगा ताकि जो बिगनर्स हैं जिन्नोंने अभी अभी बजाना शुरू किया है जो सीख रहे ह वो भी इस सौंग को अच्छे से प्ले कर सकें तो आएए हम कोशिश करेंगे बिल्कुल इजी तरीके से आपको समझाने की और देखेगा step by step हम इस lesson को करेंगे हलो दोस्तो अगर आप भी अपने घर बैठे संगी सीखना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही जबरजस्त एप प्ले स्टोर पर एविलेबल है जिसका नाम है रियाज एप इसमें आपको काफी सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे जिसमें इंडियन क्लासिकल करनाटक काफी सारे फीचर्स इसमें अभी लेबल है इसमें आप अपने लेबल के हिसाब से अपने सिंगिंग को इंप्रूब कर सकते हैं और अपने स्कोर को भी चैक कर सकते हैं हमारे वीडियो के description में इसका लिंक मिलेग आपको उस पर खантиख किईए प्ले स्टोर से डाउनलोड और महान गुरुवें से संगीज सीखे तो आइए देखते हैं इसका स्केल देखेगा सबसे पहले जो इसका ओरिजिनल स्केल है वो तो है आपका ई मेजर ओरिजिनल स्केल यह है अब यहां से हर हार्मोनिन प्लेयर या हर सीखने वाला ना तो गापाएगा और ना बजा और पहले काले से हम इसको बना रहे है राख के बारे में अगर इसकी हम बात करते हैं तो इसका एक बड़ा अच्छा सा बड़ा प्यारा सा राग है स्वर देखिए फिर आपको राख का नाम बताता हूं जिसे हमने यह इसको सामाना है तो सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा यानि के धा को मल और अकन नी को मल और सा इस्थाई में तो है यह रूप और नंत्रे में इसमें धा और नी बनुशुद हो जाएगे यह धा और नी दोनों शुद हो जाएगे ठीक है तो इसका जो राग है जो राग बन रहा है इस इसाथ से इन स्वरों के रोट के हिसाथ से जो राग है राग चारूकेशी राग चारूकेशी पर आधरित है यह सौंग तो अब देखेगा स्वर समझ लिजीए अपने सा, रे में सारे स्वर शुद हो जाएंगे धा और नी भी शुद हो जाएंगे ठीक है अब देखेगा जो गाना जहां से शुरू होता है इस थाई हम वहीं से सीखेगे उसके बाद इस थाई का म्यूजिक सीखेगे ठीक है अब देखेगा जूठ बोले कव्वा कठे काले कव्वे से डरियो मैं मई के जली जांगी तु देखते रही हूँ ठीक है यह है इस थाई जोट बोले कववा कठे यह है पहले लाइन पा सा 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 पा अब यह है पहले लाइन ठीक है जोट बोले अब यह पा और सा दोनों पर ही चल भाए जोट बोले पा सा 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 पा पा सा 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 पा जोट बोले कववा कठे कववा कठे पापा दा पा मामा कववा कठे पापा दा पा मामा ठीक है काले कंवे से डरियो गामा पापा नी दादा पापा काले कंवे से डरियो गामा पापा नी दादा पापा मैं मैं के जली जाओंगी तु देखते रही हो अब यह जो लाइन है अब आधिया लेकर कर समझेगा मैं मैं के जली सारे का गारे रेसा मैं मैं के जली सारे का गारे रेसा मैं मैं के जली जाओंगी जाओंगी रिमा बापा मैं मैं के जली जाओंगी सारे का गारे रेसा मैं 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 के जली जाओंगी तु देखते रही हो मा गारे रेसा तु देखते रही हो मा गारे रेसा तु देखते रही हो मा करेगा गारे रेसा सारे रहा दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजे और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बैल आइकन को प्रेस कर दीजे त스타 सब तक रे और नोर से शिरू होगा है अम मैं मुज्च व lately डिखाता हूं डिसप्ले पर आपको आप देखेगा नौटेशन मिल रहा है आप देखेगा नौटेशन मिल रहा है और सीखेगा किस तरह से आपको बजाएगा यह है और सुरमा दिखाया है आप देखेगा नौटेशन मिल गया हुआ है यह हुआ इतना मिजिक पार्ट अब इसके बार फिर एक स्ट्रिंग का पार्ट है क्योंकि यह वाला पर दूसरी बार में आपका ब्रास स्बंगता है और दो बार होने के बाद फिर आपका जो आता है वो इश्रिंग का पाट में आप यह है इसके बाद इसके बार अब देखें का अधा यह है ठीक है यह हुआ अब इसके बाद आता है आपका अंत्रा अंत्रा लेकर अंत्रा लेकर अंत्रा तू मैंके चली जाएगी मैं डंडा लेकर आउँ वाइड अभी जो लाइन है इसका नॉटेशन देगी है अधी लाइन का देखेंगे नॉटेशन का इतना देखे तू मैंके चली जाएगी पापा गागा पागा धासासा पापा गागा पागा धादा सासा तू मैं डंडा लेकर आउँ गाउगा तू मैं डंडा लेकर आउगा खागा तू मैं डंडा लेकर आएगा धूंद अब ये भी से वो इनोटेशन चल रहा जो पहली लाइनों का है ठीक है उसी तरह से बज़गा है तू दंडा लेकर आएगा मैं पूए में गिर जाओंगी ठीक है उसके बाद मैं रसी से किचवाओंगा अब ये जो लाइन है मैं रसी से किचवाओंगा सामी नी धादा पानी धादा पापा मैं रसी से किचवाओंगा उसके बाद मैं पेड़ पेचड़ जाओंगी मैं आरी से किचवाओंगा ठीक है ये दो लाइनों की नोटेशन है जिसे नोटेशन पर ये पूरा अंक्रा चलोना है ठीक है मैंने आपको बजागर के दिखा दिया है नोटेशन भी आपको पूरी दे दिये आप इसी तरह से पूरे अंत्रे की नोटेशन को अच्छे से बजा पाएंगे ठीक है राखी के अंत्रे की भी सब नोटेशन सेम रहेंगी और उसके बाद फिर जो लाइन है प्यार करे आरी चलवाएं ऐसे आशिक से डरीशन भी आप यह लाइन सेम वो आगई है जो आपने इस ताहिए जोट बोले कभवा काटे काले कभवे से डरीशन भी आप उसी तरह से आप इसको बजाएंगे वो लाइन है प्यार करे आरी चलवाए ऐसे आशिक से डरी हो मैं मैं के चली जाओंगी तुम देखे तेरी हो ठीक है फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि मेरी इकोशिस आपको पसंद आई होगी बाकी के अंत्रे भी आप इसी तरह से प्ले करेंगे और इस म्यूजिक के साथ आप अच्छी से इस गाने को बजा सकते हैं अगर ये मेरी आज़ी कोशिस आपको पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और चैनल को सपोर्ट करते रहें आप सभी का बहुत-बहुत दही दिल से शुक्रिया जितने भी प्यार भरी कमेंट्स आपके मिलते हैं कोशिश करते हैं उन पर रिप्लाई दें और जितना भी समय भी लपाता है होतना करते हैं और आप सभी हमें इतना प्यार दरे हैं उसके लिए दिल से शुक्रिया कीजिया आप इसकी प्रक्टिस मिलेंगे में नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई टेक केर हैपी लगए